नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका D11 teams YouTube channel में। आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे इंग्लैंड वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच होने वाले तीसरे टी ट्वेंटी मैच के बारे में। देखो दोस्तों, इस सीरीज के दो टी ट्वेंटी मैच ऑलरेडी खेले जा चुके हैं, जिसमें से एक मैच जीता है ऑस्ट्रेलिया की टीम ने और एक मैच जीता है इंग्लैंड की टीम ने। तो जो तीसरा टी ट्वेंटी मैच है वो इस सीरीज का निर्णायक मैच रहेगा। तो ऐसे में ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड दोनों टीमें है ना, वो अपनी पूरी स्ट्रेंथ के साथ खेलने वाली है। और साथ ही मैं आपको बता दूं कि ये वाला मैच खेला जाएगा ओल्ड ट्रैफर्ड मैनचेस्टर के ग्राउंड के ऊपर, और इस ग्राउंड की पिच का भी आपको एक अहम योगदान देखने को मिलेगा इस मैच में टीम बनाते वक्त। तो अगर आपको अच्छी टीम बनानी है तो आप इस वीडियो को पूरा याद से देखिएगा, मिस मत कीजिएगा। वहीं देखो दोस्तों, अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना, तो प्लीज यार आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो, आपको ऐसी वीडियो हर रोज मिलती रहेगी। तो दोस्तों ये वाला मैच खेला जाएगा 15 सितंबर को शाम को 7 बजे इंडियन टाइम के अनुसार। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ूं उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में हमारे Telegram का लिंक मिलेगा। या तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर लो या फर्स्ट कमेंट चेक कर लो, वहां पे आपको हमारे कुछ ऐसा Telegram का लिंक मिलेगा, उस लिंक पे क्लिक करना है और Telegram चैनल याद से ज्वाइन कर लेना है। टॉस होने के बाद जो भी सारी अपडेट आएगी ना, Pitch Report हो गया, Playing XI हो गया, टीम्स हो गया, वो सब कुछ आपको बिल्कुल फ्री में Telegram पे प्रोवाइड कर दी जाएगी। वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके Telegram चैनल यहाँ से ज्वाइन कर लीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो की स्टार्टिंग कर लेते हैं और सबसे पहले हम देख लेते हैं ओल्ड ट्रैफर्ड मैनचेस्टर के ग्राउंड की Pitch Report आपको क्या देखने को मिल सकती है। देखो दोस्तों, इस ग्राउंड के ऊपर अब तक नौ टी ट्वेंटी मैचों में से तीन मैच पहले बैटिंग और छह मैच सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने जीते हैं। और इन नौ मैचों के अंदर अगर हम स्कोर पैटर्न की बात करें तो दो मैचों में स्कोर 150 से नीचे बना है, तीन मैचों में स्कोर 150 से 169 के बीच में बना है और चार मैचों में स्कोर 190 प्लस बना है। अगर इस ग्राउंड पे खेले गए लास्ट के चार मैचेस की अगर हम बात करें ना, तो लास्ट मैच खेला गया था एक सितंबर 2023 को इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के बीच। उस मैच में इंग्लैंड ने पहले बैटिंग करते हुए एक सौ अठानवे रन बनाए चार विकेट पे, न्यूजीलैंड की टीम 103 रन बना के ऑल आउट हो गई। वो मैच इंग्लैंड की टीम जीत गई थी। दोनों इनिंग को मिला के बात करें तो सात विकेट फास्ट बॉलर और सात विकेट स्पिनर को मिले। उससे पहले इस ग्राउंड के ऊपर मैच खेला गया था पाकिस्तान और इंग्लैंड के बीच। उस मैच में पाकिस्तान ने पहले बैटिंग करते हुए एक सौ चौवन रन बनाए छह विकेट पे, इंग्लैंड ने 155 रन बना के तीन विकेट से मैच जीत लिया। दोनों इनिंग को मिला के बात करें तो एक विकेट फास्ट बॉलर और ग्यारह विकेट स्पिनर को मिले। उससे पहले मैच खेला गया था पाकिस्तान इंग्लैंड के बीच। वो मैच यहाँ पे पाकिस्तान की टीम पहले बैटिंग करते हुए जीत गई थी। दोनों इनिंग को मिला के बात करें तो आठ विकेट फास्ट बॉलर और दो विकेट स्पिनर को मिले। और उससे पहले एक मैच फिर से पाकिस्तान इंग्लैंड के बीच खेला गया था, वो मैच इंग्लैंड की टीम पांच विकेट से जीत गई थी। दोनों इनिंग को मिला के बात करें तो चार विकेट फास्ट बॉलर और पांच विकेट स्पिनर को मिले। अगर आप लास्ट के चार पांच मैच देखोगे ना इस ग्राउंड के ऊपर, तो लास्ट के चार में से तीन मैचों के अंदर फर्स्ट इनिंग के अंदर एक प्लस बने हैं। यानी एक चीज तो क्लियर है कि ये वाला ग्राउंड है वो बैट्समैन को थोड़ी एक्स्ट्रा मदद करता हुआ आपको दिख सकता है। उसके अलावा यहाँ पे एक खास बात यह है कि यहाँ पे फास्ट बॉलर से ज्यादा स्पिनर को विकेट मिलते हैं, यानी यहाँ पे बैट्समैन के साथ साथ स्पिनर का आपको अच्छा योगदान देखने को मिल सकता है। बैट्समैन इसलिए क्योंकि लास्ट के चार में से तीन मैचों में स्कोर 190 प्लस बना है, वहीं लास्ट के चार मैचों में 20 विकेट फास्ट बॉलर और 25 विकेट स्पिनर को मिले। तो यहाँ पे आप ये चीज ध्यान रखना कि इस ग्राउंड के ऊपर बैट्समैन और स्पिनर का दबदबा आपको देखने को मिल सकता है। बाकी टॉस होने के बाद पिच के रिगार्डिंग कोई और इंफॉर्मेशन आती है तो वो मैं आपको बाद में Telegram के ऊपर अपडेट कर दूंगा। अब देखो दोस्तों, दोनों टीमों के हेड टू हेड रिकॉर्ड देख लेते हैं। दोनों टीमों ने अब तक 24 हेड टू हेड मैच खेले, जिसमें से 12 मैच जीते हैं ऑस्ट्रेलिया ने और 12 ही मैच जीते हैं इंग्लैंड ने। अगर हम हेड टू हेड के बेसिस पे जाएं तो दोनों टीमों के बीच आपको टक्कर का मुकाबला देखने को मिलने वाला है। और इस सीरीज के अंदर अब तक दो मैच खेले गए हैं, जिसमें से एक मैच इंग्लैंड ने और एक मैच ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। अब हम बात कर लेते हैं सबसे पहले इंग्लैंड की आपको क्या Playing XI देखने को मिल सकती है। देखो दोस्तों, इंग्लैंड की तरफ से अगर हम बात करें तो फिलिप शोल्ट और Will Jacks opener, तीन नंबर पे आपको जॉर्डन कॉक्स बैटिंग करते हुए दिख सकते हैं। ये तीन प्लेयर हो गए टॉप ऑर्डर के बैट्समैन। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की अगर हम बात करें तो Liam Livingstone, Jacob Bethell, Sam Curran तक आपको मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करते हुए दिख सकते हो। थोड़ी बहुत बैटिंग जे ओवरटोन भी कर सकता है। और बॉलिंग की अगर हम बात करें तो रईस टोपले एक बॉलर, शाकिब महमूद दूसरा बॉलर, आदिल रशीद तीसरा बॉलर, उसके अलावा ब्रेंडन कार्से चौथा बॉलर, सैम करन पांचवा बॉलर, लियाम लिविंगस्टोन आपको छठा बॉलिंग ऑप्शन देखने को मिल सकता है। अब लास्ट मैच में इनका बॉलिंग सीन देखें तो रईस टोपले ने पहला और तीसरा ओवर डाला, शाकिब महमूद ने दूसरा और चौथा ओवर डाला, ब्रेंडन कार्से ने पांचवा ओवर डाला, सैम करन ने छठा ओवर डाला। वहीं डेथ के अंदर आदिल रशीद ने सोलहवां ओवर डाला, ब्रेंडन कार्से ने सत्रहवां ओवर डाला, सैम करन ने अठारहवां और बीसवां ओवर डाला और शाकिब महमूद ने उन्नीसवां ओवर डाला लास्ट मैच के अंदर। ये लास्ट मैच में आपको इनका बॉलिंग सीन देखने को मिले था पावर प्ले और डेथ के अंदर। अब लास्ट मैच में इनकी तरफ से अगर हम बात करें तो फिलिप शोल्ट ने दोनों मैचों के अंदर डिसेंट परफॉर्मेंस दिया है। उसके अलावा अगर हम बात करें तो लियाम लिविंगस्टोन दोनों मैचों में कप्तानी वाइस कप्तानी हासिल की। पहले टी ट्वेंटी मैच में कप्तान बना, दूसरे मैच में वाइस कप्तान बना। उसके अलावा अगर हम बात करें तो ब्रेंडन कार्से, आदिल रशीद दोनों ने लास्ट मैच के अंदर डिसेंट परफॉर्मेंस दिया था। लेकिन इनकी तरफ से यहाँ पे Will Jacks एक ग्रैंड लीग का डिफरेंशियल प्लेयर आपको देखने को मिल सकता है, अब तक कोई खास कमाल नहीं कर पाया है। उसके अलावा सैम करन दोनों मैचों में कोई खास कमाल नहीं कर पाया है। हालांकि पहले मैच में फैंटेसी की फर्स्ट रैंक वाली टीम में अपनी जगह बना ली थी, लेकिन दूसरे मैच में फ्लॉप था। तो ये प्लेयर आपके लिए डिफरेंशियल भी निकल के आ सकता है और आपके लिए आउट ऑफ द बॉक्स कप्तानी वाइस कप्तानी का ऑप्शन भी निकल के आ सकता है। और सबसे बड़ी चीज, इस ग्राउंड के ऊपर स्पिनर को थोड़ी ज्यादा मदद मिलती है as compare to fast bowler, तो ऐसे में आदिल रशीद का रोल भी आपको इस मैच में थोड़ा बहुत बढ़ता हुआ दिख सकता है। बाकी देखो दोस्तों, यहाँ पे रईस टोपले है ना, ये दोनों मैच में फ्लॉप रहा है, left arm fast medium pacer trump रह सकता है ग्रैंड लीग का। बाकी हाई चांस ये है कि आपको इंग्लैंड की तरफ से यही Playing XI देखने को मिलेगी। अब इस Playing XI में किसी एक प्लेयर का, दो प्लेयर का, तीन प्लेयर का जो भी चेंज होता है ना, वो मैं आपको Telegram के ऊपर अपडेट कर दूंगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके Telegram यहाँ से ज्वाइन कर लीजिएगा।
तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़े और इंग्लैंड के सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देखें, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अभी तक अगर आपने My11Circle App को डाउनलोड नहीं किया ना तो डाउनलोड कर लो। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक मिलेगा, आप लिंक पे क्लिक करके My11Circle App डाउनलोड कर सकते हो। और इस मैच में अगर आप मेगा जीएल के अंदर फर्स्ट रैंक लाते हो ना My11Circle App पे, तो आप जीत सकते हो SUV car as a first prize. उसके साथ साथ आपके लिए खास ऑफर है, अगर आप अभी डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में जो लिंक दिया है उस पर क्लिक करके My11Circle App डाउनलोड करते हो और रजिस्टर करने के एक घंटे के अंदर अंदर एसयूवी कार वाला जो मेगा जीएल कॉन्टेस्ट है वो ज्वाइन करते हो ना, तो ऐसे में आप उस कॉन्टेस्ट में 20 टीमें ज्वाइन कर सकते हो विद नो लॉस। यानी अगर आप 20 टीमें ज्वाइन करते हो और आपकी 20 टीमें विनिंग जोन से बाहर होती है ना, तो ऐसे में आपका सारा पैसा आपको रिफंड हो जाएगा My11Circle वॉलेट के अंदर। लेकिन एक ही शर्त है कि आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में जो लिंक दिया है उस पर क्लिक करके ही My11Circle App को डाउनलोड करना होगा, यानी हमारे लिंक से ही ऑफर एक्टिवेट होगा, जिसके अंदर आप एसयूवी कार वाले कॉन्टेस्ट के अंदर 20 टीमों से खेल सकते हो विद नो लॉस। यानी आपके टीम विनिंग जोन से बाहर भी होती है ना, तो आपका पैसा आपको रिफंड कर दिया जाएगा My11Circle वॉलेट के अंदर। उसके अलावा आपको 1500 का बोनस देखने को मिलेगा। अगर आप फर्स्ट टाइम डिपॉजिट करते हो तो आपको 20% एक्स्ट्रा कैश मिलेगा। और मान लेते हैं आपने फर्स्ट टाइम डिपॉजिट करते वक्त हमारा कूपन कोड DET20 use कर लिया तो भी आपको 20% एक्स्ट्रा कैश मिलेगा। तो कमाल की ऐप है, कम कंपटीशन है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करो, My11Circle App डाउनलोड करो और खेलना स्टार्ट करो। अब देखो दोस्तों हम इंग्लैंड के प्लेयरों का रिकॉर्ड देख लेते हैं। सबसे पहला नाम विल जैक्स, राइटी बैट्समैन है, कभी कभार ऑफ ब्रेक बॉलिंग कर लेता है, 35% सिलेक्शन है। लास्ट मैच में 12, उससे पहले वाले मैच में 6, अब तक दोनों मैच में फ्लॉप रहा है इस सीरीज के अंदर। हेड टू हेड के अंदर 9 का एवरेज है। इस ग्राउंड के ऊपर एक मैच में 19 रन बनाए हैं। रिकॉर्ड कोई खास नहीं, लेकिन ये प्लेयर आपके लिए इस मैच में ग्रैंड लीग का ट्रंप रह सकता है, क्योंकि लास्ट के लगातार दो मैच में फ्लॉप रहा है ना, तो कोई ध्यान दे के नहीं चल रहा, इस वजह से मात्र पैंतीस परसेंट आपको इस प्लेयर का सिलेक्शन देखने को मिल रहा है। दूसरा प्लेयर हमारे पास इनकी तरफ से फिलिप सोल्ट, राइटी बैट्समैन, सतासी परसेंट सिलेक्शन है। रिसेंट फॉर्म उनतालीस बीस जीरो बारह इकसठ, डिसेंट फॉर्म है। लास्ट के दोनों मैचों के अंदर डिसेंट परफॉर्मेंस दिया है, प्लस विकेट कीपिंग करेगा, उससे अच्छा परफॉर्मेंस दे सकता है। हेड टू हेड के अंदर तीन मैचों में छियानवे रन बत्तीस के एवरेज से, हेड टू हेड में भी डिसेंट परफॉर्मेंस है, तो ये सेफ ऑप्शन है, इसको आप टीम के अंदर रख सकते हो। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से जॉर्डन कॉक्स, राइटी बैट्समैन, मात्र दस परसेंट सिलेक्शन। ये प्लेयर भी लास्ट के दो मैचों में जीरो और सत्रह रन बना के फ्लॉप हुआ है, लेकिन ये प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग का डिफरेंशियल रह सकता है, क्योंकि देखो यार ये प्लेयर तीन नंबर में बैटिंग करने आएगा तो डिफरेंस क्रिएट कर सकता है। यानी यहाँ पे इंग्लैंड के टॉप ऑर्डर में एक विल जैक्स हो गया और दूसरा हो गया जॉर्डन कॉक्स, दोनों का सिलेक्शन कम है, लेकिन दोनों आपके लिए ग्रैंड लीग में डिफरेंस क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Liam Livingstone, righty batsman, leg break spinner, छियानवे परसेंट सिलेक्शन है। लास्ट मैच में सतासी रन एक विकेट लेके फैंटेसी के अंदर वाइस कप्तानी हासिल की थी। उससे पहले वाले मैच में सैंतीस रन तीन विकेट लेके फैंटेसी के अंदर कप्तान बना था। तो ये सेफ ऑप्शन है, इसको टीम में भी रखना है और चाहो तो कप्तान वाइस कप्तान भी बना सकते हो, क्योंकि ज्यादातर लोग इस प्लेयर को कप्तान या वाइस कप्तान भी बनाने वाले हैं अपनी टीम के अंदर।
उसके बाद हमारे पास है Jacob Bethell, lefty batsman, left arm orthodox spinner, चौंतीस परसेंट सिलेक्शन है। लास्ट मैच में चौवालीस रन बनाए थे, उससे पहले वाले मैच में दो रन जीरो विकेट था। ये प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग का डिफरेंशियल रह सकता है क्योंकि इस ग्राउंड के ऊपर स्पिनर को थोड़ी मदद मिलती है, तो ऐसे में ये player left arm orthodox spin bowling भी डाल सकता है। तो ध्यान रखना ग्रैंड लीग की कुछ टीमों में आप इस प्लेयर को मौका दे सकते हो। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से है Sam Curran, lefty batsman, left arm medium pacer, तिहत्तर परसेंट सिलेक्शन है। लास्ट मैच में एक रन एक विकेट, उससे पहले अठारह रन एक विकेट। देखो लास्ट मैच के अंदर फैंटेसी की टीम में अपनी जगह नहीं बना पाया था, लेकिन उससे पहले वाले मैच में अठारह रन एक विकेट लेके फैंटेसी की फर्स्ट रैंक वाली टीम में अपनी जगह बना ली थी। लेकिन ये एक ऐसा प्लेयर है जो कप्तान वाइस कप्तान ही बन सकता है। हेड टू हेड में चार मैचों में सात विकेट है इस प्लेयर के, इस ग्राउंड के ऊपर एक मैच में एक विकेट है, तो इस प्लेयर को टीम में तो रखना ही पड़ेगा, चाहो तो कप्तान वाइस कप्तान भी बना सकते हो। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से जे ओवरटोन। देखो मैं इस प्लेयर पे ज्यादा फोकस करके नहीं चल रहा क्योंकि एक तो बहुत नीचे बैटिंग करने आता है और दूसरी चीज क्या है कि बॉलिंग करता नहीं है, तो मैं इस प्लेयर के ऊपर ज्यादा फोकस करके नहीं चल रहा। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से है Brydon Carse, right arm fast medium pacer, छियालीस परसेंट सिलेक्शन है। लास्ट मैच में दो विकेट थे, उससे पहले वाले मैच में आठ रन दो विकेट थे। हेड टू हेड में एक मैच लास्ट वाला खेला था जिसके अंदर दो विकेट थे और इस ग्राउंड के ऊपर एक मैच में एक विकेट है। इस प्लेयर को भी आप ट्राई कर सकते हो और इंग्लैंड की टीम पहले बॉलिंग करे उस केस के अंदर। उसके बाद हमारे पास है Adil Rashid, leg break spinner, 69% selection है। ये सेफ ऑप्शन, इसको मैं टीम के अंदर लेके चलूंगा। लास्ट के सात आठ मैचों में आप एक मैच छोड़ दो, बाकी हर मैच में विकेट निकाले हैं। हेड टू हेड में तेरह मैचों में पंद्रह विकेट है। इस ग्राउंड के ऊपर सात मैचों में ग्यारह विकेट है, यानी इस ग्राउंड के ऊपर ऑलमोस्ट एक पॉइंट पांच विकेट पर मैच का एवरेज है। अगर आप चाहो तो आप जीएल के अंदर कप्तान वाइस कप्तान बनाने का रिस्क भी ले सकते हो आदिल रशीद को। उसके बाद Saqib Mahmood, right arm fast medium pacer, last match में जीरो विकेट, उसके पहले वाले मैच में दो विकेट है, पंद्रह परसेंट सिलेक्शन है। अगर इंग्लैंड पहले बॉलिंग करे तो आप इस प्लेयर को ग्रैंड लीग की टीम में मौका दे सकते हो। उसके बाद टोपले हैं, left arm fast medium pacer, last के दोनों मैचों में विकेट लेस था। टोपले आपके लिए ट्रंप खिलाड़ी रह सकता है। टोपले खासकर ट्रेविस हेड को जल्दी आउट कर सकता है, left arm fast medium pacer. अगर आप टोपले को अपनी टीम में लेके चलो उस केस के अंदर आप ट्रेविस हेड को ड्रॉप करके चल सकते हो, ये आपकी चॉइस रहेगी। या तो आप ट्रेविस हेड को लो या आप टोपले को लो, इन दोनों में से आप किसी एक को लेके चल सकते हो। तो ये आपको इंग्लैंड के सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। कुछ बेंच वाले प्लेयर देख लेते हैं। देखो अगर यहाँ पे जोफ्रा आर्चर खेलता है तो हमें टीम में रखना पड़ेगा। अगर डैन म्यूसली खेलता है तो ये प्लेयर काफी क्रूशियल रह सकता है, ध्यान रखना। डैन म्यूसली खेलता हो सकता है तीन नंबर बैटिंग करने भी भेज दे, क्योंकि जॉर्डन कॉक्स लगातार मैचों में फ्लॉप हो रहा है, तो हो सकता है इंग्लैंड की टीम इस मैच के अंदर जॉर्डन कॉक्स की जगह डैन म्यूसली को मौका दे दे, जो कि lefty batsman off break spinner, अठारह रन दो विकेट, दो रन एक विकेट, डिसेंट फॉर्म है, रिसेंट की भी इंपॉर्टेंट प्लेयर निकल के आ सकता है। तो ये आपको इंग्लैंड के सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। अब देखो दोस्तों हम ऑस्ट्रेलिया की Playing XI देख लेते हैं। ऑस्ट्रेलिया की Playing XI देखो उससे पहले मैं आपको बता दूं कि लास्ट मैच में ऑस्ट्रेलिया की तरफ से मिचेल मार्श नहीं खेले थे, शायद अनवेल थे। तो लास्ट मैच में इनका कप्तान था ट्रेविस हेड और मिचेल मार्श की जगह खेले थे जैक फ्रासर मैकगर्क। अगर इस मैच में मिचेल मार्श अवेलेबल होते हैं तो वो खेलेंगे जैक फ्रासर मैकगर्क की जगह, और अगर अवेलेबल नहीं होते हैं उस केस के अंदर यहाँ पे मैथ्यू शॉर्ट्स और ट्रेविस हेड ओपनिंग करने आएंगे और तीन नंबर बैटिंग करने आएंगे जैक फ्रासर मैकगर्क, यानी ये तीन प्लेयर होंगे टॉप ऑर्डर के बैट्समैन।
मिडिल ऑर्डर की अगर हम बात करें तो Josh Inglis, Marcus Stoinis, Tim David और कैमरून ग्रीन तक बैटिंग कर लेते हैं। थोड़ी बहुत बैटिंग एरोन हार्डी भी कर लेते हैं। और बॉलिंग की अगर हम बात करें तो एडम जैम्पा एक बॉलर, सीन एबट दूसरा बॉलर, उसके अलावा अगर हम बात करें तो एरोन हार्डी तीसरा बॉलर, कैमरून ग्रीन चौथा बॉलर, मार्कस स्टोइनिस आपको पांचवा बॉलिंग ऑप्शन देखने को मिलेगा और थोड़ी बहुत स्पिन बॉलिंग कूपर कोनोली कर सकता है जो कि आपको एक सिक्स बॉलिंग ऑप्शन देखने को मिल सकता है। बाकी देखो दोस्तों इनकी Playing XI में एक दो चेंज हो सकता है। एक यहाँ पे कौन आ सकता है, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि एक तो यहाँ पे आ सकते हैं ऑस्ट्रेलिया की तरफ से मिचेल मार्श अगर फिट होते हैं, दूसरा कूपर कॉनोली की जगह जोश हेजलवुड खेल सकते हैं अगर फिट होते हैं तो। हेजलवुड भी लास्ट वाला मैच नहीं खेले थे। बाकी अगर कोई चेंज होता है तो वो मैं आपको बाद में Telegram पे अपडेट कर दूंगा। अब देखो दोस्तों इनके प्लेयरों का रिकॉर्ड देख लेते हैं। सबसे पहला नाम Matthew Shorts, righty batsman, off break spinner, इक्यानवे परसेंट सिलेक्शन है। लास्ट मैच में पच्चीस रन पांच विकेट, उससे पहले वाले मैच में बयालीस रन थे। लास्ट मैच में फैंटेसी के अंदर कप्तान भी बना था ये प्लेयर, सेफ ऑप्शन है, टीम में रखना है। हेड टू हेड के अंदर दो मैचों में सड़सठ रन, चौंतीस का एवरेज और एक मैच में पांच विकेट है। लास्ट मैच में निकाले थे ये पांच विकेट, सेफ ऑप्शन, इसको हम टीम में लेके चल सकते हैं। दूसरा प्लेयर हमारे पास है ट्रेविस हेड, लेफ्टी बैट्समैन, कभी कभार ऑफ ब्रेक बॉलिंग कर लेता है लेकिन बॉलिंग नहीं की है। लास्ट के दो मैचों में इकतीस और उनसठ रन बनाए हैं, चौरानवे परसेंट सिलेक्शन है। लास्ट के दो मैचों के बेसिस पे हम टीम में रख सकते हैं, बिल्कुल सेफ ऑप्शन है, लेकिन थोड़ा सा left arm fast medium pacer से खतरा रह सकता है, बार बार बोल रहा हूँ। तो अगर टोपले को टीम में लेके चलो तो ट्रेविस हेड को ड्रॉप करके चल सकते हो, अगर ट्रेविस हेड को टीम में लेके चलो तो टोपले को ड्रॉप करके चल सकते हो, ये आपकी चॉइस रहेगी। उसके बाद हमारे पास है Jake Fraser McGurk, righty batsman, पिछहत्तर परसेंट सिलेक्शन है। लास्ट वाले मैच में पचास रन बनाए थे, लास्ट वाला मैच खेला था इस सीरीज के अंदर। हेड टू हेड में एक मैच में पचास रन है। ये प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग के अंदर डिफरेंशियल ले सकता है। और एक चीज याद रखना, अगर जैक फ्रासर मैकगर्क की जगह मिचेल मार्श खेले तो वो प्लेयर ट्रम्प खिलाड़ी भी रह सकता है और कप्तानी वाइस कप्तानी का ऑप्शन भी रह सकता है, क्योंकि इस ग्राउंड के ऊपर बैट्समैन का भी दबदबा देखने को मिल रहा है हमें स्पिनर के साथ साथ, ये चीज ध्यान रखना। उसके बाद जोश इंग्लिस है, राइटी बैट्समैन, विकेट कीपर, पिचासी परसेंट सिलेक्शन है। लास्ट के दो मैचों में बयालीस और सैंतीस रन बनाए हैं। हेड टू हेड में दो मैचों में उन्यासी रन चालीस के एवरेज से। अगर हम बात करें तो बैटिंग करने के साथ साथ ये प्लेयर विकेट कीपिंग भी करेगा, तो एक सेफ ऑप्शन आपको देखने को मिल सकता है यहाँ पे जोश इंग्लिस। इस प्लेयर को आप, आप ज्यादा फोकस करके चल सकते हो ग्रैंड लीग के अंदर। कभी कभार ऐसा प्लेयर है कप्तान वाइस कप्तान भी बन सकता है। अगर आप लास्ट के पांच छह मैच देखोगे तो एक सेंचुरी भी लगाई इस प्लेयर ने टी ट्वेंटी के अंदर। उसके बाद हमारे पास है Marcus Stoinis, righty batsman, right arm medium pacer, पैंतीस परसेंट सिलेक्शन है। देखो मार्कस स्टोइनिस एक ऐसा प्लेयर है जो कप्तान वाइस कप्तान भी बन सकता है। लास्ट मैच में दो रन और जीरो विकेट के साथ फ्लॉप था, लेकिन उससे पहले वाले मैच में दस रन एक विकेट, एक विकेट और बीस रन चार विकेट। एक मैच में तो बीस रन चार विकेट निकाल के फैंटेसी के अंदर कप्तान भी बना हुआ है। तो मार्कस स्टोइनिस एक ऐसा प्लेयर है जो कप्तान वाइस कप्तान बन सकता है, इस वजह से मैं इसको टीम में तो लेके चलूंगा हंड्रेड एंड वन परसेंट, चाहो तो कप्तान वाइस कप्तान भी बना सकती हो। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से टिम डेविड, राइटी बैट्समैन, मात्र पांच परसेंट सिलेक्शन है, बहुत नीचे बैटिंग करने आता है, तो मैं ज्यादा फोकस करके नहीं चल रहा हूं टिम डेविड के ऊपर।
उसके बाद हमारे पास है Cameron Green, righty batsman, right arm fast medium pacer, तिरालीस परसेंट सिलेक्शन है। लास्ट मैच के अंदर तेरह रन जीरो विकेट थे, उससे पहले तेरह रन एक विकेट, बासठ रन तीन विकेट। देखो ये प्लेयर भी एक ऐसा जो कप्तान वाइस कप्तान बन सकता है, यानी यहाँ पे कैमरून ग्रीन और मार्कस स्टोइनिस दोनों इंपॉर्टेंट है और दोनों को आप अलग अलग टीम के अंदर सीवीसी ट्राई करने का रिस्क भी ले सकते हो। उसके बाद Aaron Hardie, righty batsman, right arm medium pacer, सोलह परसेंट सिलेक्शन, लास्ट मैच में अट्ठाईस रन जीरो विकेट था, उससे पहले ग्यारह रन दो विकेट, एक विकेट, उन्नीस रन जीरो विकेट है। देखो ये प्लेयर आप ग्रैंड लीग की कुछ टीमों में ट्राई कर सकते हो क्योंकि बैटिंग करने के साथ साथ बॉलिंग भी करेगा। उसके बाद हमारे पास कूपर कॉनली, कोई खास परफॉर्मेंस हमें देखने को नहीं मिल रहा, लेकिन थोड़ा स्पिनर है ना तो थोड़ा बहुत कभी कभार स्पिन बॉलिंग काफी अच्छी डाल देता है, इंपॉर्टेंट और क्रूशियल निकल के आ सकते हैं। सीन अबट है, right arm fast medium pacer, अब तक दो मैचों में तीन दो विकेट और तीन विकेट निकाले, हेड टू हेड में दो मैचों में पांच विकेट, सेफ ऑप्शन इसको हम टीम में लेकर चलेंगे। उसके बाद हमारे पास है Adam Zampa, leg break spinner, अड़सठ परसेंट सिलेक्शन है। लास्ट के सात आठ मैचों में आप दो मैच छोड़ दो, हर मैच में विकेट निकाले हैं। और ये जो पिच है ना, इस ग्राउंड के ऊपर एडम जैम्पा काफी क्रूशियल रोल प्ले कर सकता है और मेरे हिसाब से कप्तान वाइस कप्तान बनना लायक भी प्लेयर आपको देखने को मिल सकता है इस मैच के अंदर, खासकर एडम जैम्पा, क्योंकि इस ग्राउंड के ऊपर बैट्समैन और स्पिनर का ही दबदबा ज्यादा में देखने को मिलता है। बाकी बेंच वाले प्लेयर देख लेते हैं। देखो अगर बेन द्वारासिस खेले तो काफी अच्छा player, left arm fast medium pacer, last के पांचों छह हर मैच में विकेट निकालें। ये प्लेयर अगर खेलता है कूपर कॉनली की जगह तो मस्ट पिक प्लेयर रहेगा बेन द्वारासिस, ध्यान रखना। अगर Mitchell Marsh by chance fit होता है और खेलता है तो ये प्लेयर भी इंपॉर्टेंट रहेगा। लास्ट मैच मिचेल मार्श नहीं खेला था, इस वजह से मैंने Playing XI में इंक्लूड नहीं किया, अगर खेलता तो हम टीम में रखेंगे। बाकी बेन द्वारासिस खेलता है तो काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर रह सकता है, डेथ और स्पेशलिस्ट बॉलर है, ध्यान रखना। तो ये आपको ऑस्ट्रेलिया के सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। अब हम बात कर लेते हैं टीम की। टीम की बात करें उससे पहले एक बार फिर से कहूंगा आपको कि आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में हमारे Telegram का लिंक मिलेगा, उस लिंक पे क्लिक करके Telegram याद से ज्वाइन कर लो। टॉस होने के बाद जो भी सारी अपडेट आएगी, pitch report, playing eleven teams वगैरह, वो आपको बिल्कुल फ्री में Telegram पे प्रोवाइड कर दी जाएगी। अब हम टीम की अगर हम बात करें तो मैंने विकेट कीपर में लिया जोश इंग्लिस और फिलिप सोल्ट को, बैटिंग में लिया ट्रेविस हेड को, ऑलराउंडर में लिया Liam Livingstone, Matthew Short, Sam Curran, Cameron Green और मार्कस स्टोइनिस को, बॉलिंग में लिया सीन अबट, आदिल रशीद और एडम जैम्पा को। ये एक मैंने बेसिक सी टीम बनाई है। अब इस टीम में लियाम लिविंगस्टोन कप्तानी का ऑप्शन है, मैथ्यू शॉर्ट्स भी कप्तानी का ऑप्शन और सैम करन भी कप्तानी का ऑप्शन है। आप इन तीनों में से किसी को सीवीसी बना सकते हो एज पर पिछले रिकॉर्ड। अगर ग्रैंड लीग के अंदर रिस्क लो तो जोश इंग्लिस और फिलिप सोल्ट के साथ भी जा सकते हो सीवीसी के पर्सपेक्टिव से। बाकी डेमो टीम है, फाइनल जो भी मेरी टीम होगी ना वो मैं आपको Telegram के ऊपर अपडेट कर दूंगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में आपको लिंक मिलेगा, उस लिंक पे क्लिक करके Telegram चैनल याद से ज्वाइन कर लीजिएगा। वहीं देखो दोस्तों, अभी तक अगर आपने My11Circle App को डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड कर लो। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक मिलेगा, लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। इस मैच में अगर आप मेगा जीएल के अंदर फर्स्ट रैंक लाते हो ना तो आप जीत सकते हो SUV car as a first prize My11Circle app पे बहुत ही कम कॉम्पिटिशन में। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करो, My11Circle app download कर लो। तो दोस्तों ये मेरी तरफ से थी England vs Australia के बीच होने वाले तीसरे टी ट्वेंटी मैच की प्रेडिक्शन। उम्मीद करता हूं वीडियो अच्छी लगी, लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और एक चीज याद रखना, इस खेल के अंदर वित्तीय जोखिम है, आदत लग सकती है, सोच समझ के खेलना। धन्यवाद।